Good morning dear students, hope you all are fit and fine आज की वीडियो में हम व्याकरन लती का वर्कशिट 4 संयुक्त वेंजनों के बारे में डिस्कस करेंगे संयुक्त वेंजन क्या होते हैं और कैसे बनते हैं जब दो वेंजन एक साथ आते हैं तब विस संयुक्त वेंजन कहलाते हैं जब हम दो वेंजनों को एक साथ यूज करेंगे तो वो क्या बनाएंगे संयुक्त वेंजन इसमें पहला वेंजन स्वर रहित होता है और जिसके साथ ये जुड़ता है वह वेंजन और या किसी अन्य स्वर के साथ होता है वेंजन आपस में अलग-अलग तरह से जोड़ते हैं हम अलग-अलग तरह से वेंजनों को जोड़ सकते हैं जैसे कि जिन वेंजनों के अंत में पाई होती है जिनसे वो पूरा शब्द बनाते हैं उन्हें दूसरे वेंजनों से जोड़ते समय उनकी पाई हटा देते हैं कैसे? ध, धन, व, यहाँ पे ध की जब पाई हटाई तो बना ध्व, जिससे बनता है ध्वज स, धन, त, स की पाई हटाई स्थ, जिससे बना पुस्तक जिन वेंजनों के बीच में पाई होती है उन्हें दूसरे वेंजनों से जोड़ते समय उनके आगे का घुमाव हटा दिया जाता है जहां ये जो वर्ण होता है वो आधा हो जाता है आधा होने क्यों हो जाता है क्योंकि हमने क्या करा उनके बीच की पाई हटा दी जिन व्येंजनों में कोई पाई नहीं होती उन्हें दूसरे व्येंजनों से जोडते समय उनके नीचे हम हलंत लगा देते हैं क्योंकि इनमें पाई नहीं होती है तो हम वहाँ पर लगाते हैं हलंत देखते हैं द धन ध ध गढधा र र शब्द अपने से पहले या बादवाले व्यंजन के साथ अलग-अलग रूप से जुड़ता है मतलब कि यहां हम र का अलग-अलग तरह से प्रयोग कर सकते हैं हलंत लगा सकते हैं पूरा र लिख सकते हैं र में स्वर मिला के बना सकते हैं शब्द तो देखते हैं र धन अ यहां पूरा र हमने यूज किया जिससे की शब्द बना राद तो इस तरह से संयुक्त व्यंजन होते हैं हम दो व्यंजनों को, तीन व्यंजनों को मिला कर, उसमें स्वर मिला कर शब्द बना सकते हैं Students, तो आज हमने जाना कि संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं और कैसे बनते हैं Next वीडियो में हम संयुक्त व्यंजन वर्कशीट नंबर 4 जो है, उसको हम करेंगे Okay students, thank you so much, have a nice day